सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे कनाडा से गुरुदेव का ये उन्नीसवां ज्ञान पत्र है। शीर्षक है, शिष्यत्व समाप्त हो जाता है। गुरुदेव कहते हैं, ज्ञान का अंत होता है, ज्ञान पूरा हो जाता है। तो शिष्यत्व भी, शिष्य का उद्देश्य ज्ञान की प्राप्ति है। एक बार जब आप पानी के पार हो गए तो नाव कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, आप उतर जाते हो। बारह साल बाद जब शिष्य का अध्ययन पूरा हो जाता है, गुरु एक समारोह करता है, जिसे समावर्त कहते हैं। वो शिष्य से अब अपने समान व्यवहार के लिए कहता है और ब्रह्म को, दिव्यता को प्रकट होने देता है। तब उसका शिष्यत्व समाप्त हो जाता है। एक सखा जीवन और मृत्यु का प्रिय साथी होता है। एक सखा सिर्फ अपने प्रेमी को चाहता है, वो सिर्फ प्रेमी की लालसा रख, रखता है, उसे ज्ञान और मोक्ष से कुछ भी मतलब नहीं होता। उसका प्रेम अनंत है और अनंत कभी भी भर नहीं सकता। उसकी शाश्वत अपूर्णता में ही उसका प्रेम पूर्ण होता है। प्रेम के मार्ग का कोई अंत नहीं है। अर्जुन कृष्ण के सखा थे। यद्यपि कृष्ण पूर्ण गुरु थे, फिर भी वो एक सखा थे। गुरुदेव पूछते हैं आगे, तुम क्या हो, एक शिष्य या एक सखा? जय गुरुदेव।